Hello everyone, very good evening to all of you. मैं Dr.Bijesh Ranjan आप लोग का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल KBC WIN पे। दोस्तों 28 मार्च है और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Personal Interview कैसे होगा। Personal Interview के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। पिछले लास्ट दो वीडियो में जो KHC से संबंधित था, मैंने डिस्कस किया था पहले वीडियो में Personal Interviewcall के बारे में कि जब आपके पास Call आएंगे आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा, आपको क्या जवाब देना है। उसके बाद सेकंड वीडियो में हम लोग contestantprofilesheet के बारे में बात किया था और इस सीरीज का तीसरा वीडियो है जिसमें हम लोग Personal Interview जिस दिन होगा उस दिन में उस दिन क्या आपको सावधानी बरतनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। जिन लोगों ने पिछला दो वीडियो KHC से संबंधित नहीं देखा है तो उसको जाके देख लीजिए, तब भी मैं थोड़ा सा शॉर्ट में इस वीडियो में भी बता देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप हम लोगों ने लेवल 4 जीके टेस्ट और वीडियो ऑडिशन दे के निकले हैं अभी। अब क्या होगा, आपको वहाँ बीस हज़ार लोगों का बीस हज़ार लोगों ने दिया था, जबकि कुछ लोगों का तो छूट गया था, उसका अभी तक कुछ क्लियर नहीं हुआ कि री ऑडिशन होगा या नहीं हुआ, अभी तक कोई अपडेट नहीं है। तो जिन लोगों का छूटा है, जैसे कोई अपडेट आता है मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगा। जिनका हो चुका था उनमें से 600 लोगों को Call आएगा। ये Call IVR Call नहीं होगा, ये रिप्रेजेंटेटिव Call करेंगे आपसे। आपका, आपको तो कॉन्ग्रेचुलेसन बोलेंगे कि भाई आप सेलेक्ट हुए हैं नेक्स्ट राउंड के लिए। आपसे आपका नाम पूछेंगे, आपकी एज पूछेंगे। एज में मैं फिर से बता देता हूँ, आपको वही एज बताना है जो आपने IVR Call के समय डाला था उसमें। तो आपको एज चेंज नहीं करना है, चेंज करेंगे फ़ोन डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तीसरा, आपसे एक ईमेल आईडी पूछेंगे, आपको एक ईमेल आईडी प्रोवाइड करना है जो आप हमेशा खोलते हैं। तो दोस्तों जो इस, इस चूँकि ये रिप्रेजेंटेटिव Call होगा तो यहाँ पे आप उनसे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं। आपको जो भी डाउट है आपके मन में, जब आपके पास Call आएगा तो आप उनसे बात कर लेंगे, सब कुछ पूछेंगे। चलिए इससे आगे बढ़ते हैं। जब ईमेल आईडी आप उनको दे देंगे तो वो आपको बोलेंगे कि आपके ईमेल आईडी पे अभी कुछ एक आध दिन में एक पीडीएफ मिलेगा, उसको आपको फिलअप करके वापस भेजना है। तो दोस्तों वो पीडीएफ ही contestantprofilesheet होगा जिसको आपको फिलअप करना है। कैसे करना है ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं लास्ट वीडियो में, आप वहाँ जाके देख सकते हैं उसको। उसको जब आप वापस भेजेंगे रिप्लाई, तो आपको अलग से मेल कंपोज नहीं करना है, आपको उसी जिस मेल से आया होगा उसी मेल पे आपको रिप्लाई सेक्शन में जाके वो भरा हुआ पीडीएफ आपको भेजना है। उसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट भेजने हैं, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। उसके अलावा फ़ोटोग्राफ्स भेजने हैं। उसके अलावा जो आपके लाइफ लाइन हो गया, वीडियो फ्रेंड चार, चारों का दो दो फोटोग्राफ, कलर फ़ोटो देना है। हो सकता है डॉक्यूमेंट मांगे तो डॉक्यूमेंट भी देना है। फिर मैं फिर से बताता हूँ, ये मैं सिर्फ अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बता रहा हूँ। आपको जैसे ही ईमेल मिलेगा तो आप उसको तसल्ली से पढ़िएगा एक एक चीज़ को, और जो जो चीज़ मांगा जाएगा और जब मांगा जाएगा, जो टाइमलाइन आपको डेडलाइन दिया जाएगा उसके अंदर आप दे दीजिएगा, भेज दीजिएगा। चलिए, जब आप भेज देंगे तो जब आपके पास वो ये आएगा ना पीडीएफ, साथ में एक एक लिंक भी मिलेगा आपको। उस लिंक में क्या होगा, वो माइक्रोसॉफ्ट टीम का लिंक होगा। पिछली बार तो वही मिला था, जिस माइक्रो माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप होता है जिसके ऊपर इंटरव्यू होता है, Personal Interview. तो अभी तक तो आपको पता चल गया होगा कि ऑनलाइन ही इंटरव्यू होने वाला है। तो उस लिंक को आपको डाउनलोड करके अपने मोबाइल में या लैपटॉप पे सेटिंग कर लेना है। माइक्रोसॉफ्ट टीम का वैसे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी कर सकते हैं। लेकिन जब मान लीजिए कि किसी और लिंक से वो लेना चाहें तो आप मेल पे ध्यान दीजिएगा, मेल पे जो लिंक मिलेगा। तो अब क्या करना है, जब इंटरव्यू पहले बता दूं 9 से 18 तारीख के बीच में होगा। चलिए थोड़ा सा मैं पिछले साल की बातें बता देता हूँ। पिछले बार 16 मार्च को वीडियो ऑडिशन और जीके टेस्ट हुआ था और उसके 10 दिन के बाद कॉल आने शुरू हुए थे, 27 मार्च से शुरू हुए थे। तो मैं इस बार भी ऐसा सोचूं कि 25 मार्च को वीडियो ऑडिशन और जीके टेस्ट हुआ है और 10 दिन के बाद आता है, तो ये 4-5 तारीख बनता है, 4-5 अप्रैल। पिछले बार 31 मार्च से Personal Interview शुरू था, यानी उसके 4 दिन पहले, 3 दिन 4 दिन पहले ही कॉल आना शुरू हुआ था। तो आप लोग ना सब्र रखिएगा कि कब शुरू होगा, कब कॉल आएगा, ये सब क्वेश्चन पूछना भी बेकार है क्योंकि सब कुछ उनके हाथ में होता है। हम सिर्फ एक आइडिया आपको बता सकते हैं कि पिछले साल कैसे हुआ था, वो मैं आपको इस बार भी बता रहा हूँ। तो Personal Interview शुरू होने से 4-5 दिन पहले ही कॉल आया था। मैंने आज रिसर्च किया बैक जाके, तो ये मुझे पता चला। <clears throat> और सॉरी, और पीडीएफ जो भेजते हैं ना आपके मेल आईडी पे, जो आप मेल आईडी उनको देंगे, वो सिर्फ 2 दिन पहले उन्होंने भेजना शुरू किया था। 31 से ऑनलाइन Personal Interview था और ट्वेंटी नाइन्थ मार्च से उन्होंने भेजना शुरू किया था पीडीएफ को, और बहुत कम समय मिला था पीडीएफ भर के वापस करने का। तो दोस्तों आपको पहले से तैयारी करनी है, लगभग वही क्वेश्चन होगा जो मैंने पिछले वाले आपको वीडियो में contestantprofilesheet में बनाया। तो आप एक स्क्रिप्ट बना लीजिए, थोड़ा बहुत क्वेश्चन ऊपर नीचे होगा तो आप हेरफेर कर सकते हैं, क्योंकि बहुत कम समय आपको मिलेगा उसको भेजने का, और वो भेजेंगे उसके बाद ही आपका ऑनलाइन इंटरव्यू होगा।
ऑनलाइन इंटरव्यू जो 9 अप्रैल से होना है और मान लो 4-5 तारीख तक आपके पास Call आता है, उसके दो दिन के बाद पीडीएफ आता है, तो समय कम बचता है। 9 से 18 के बीच में 600 लोगों का Personal Interview होना है, तो स्वाभाविक है एक दिन में नहीं होगा, अलग-अलग दिन में अलग-अलग स्लॉट में सबका इंटरव्यू होने वाला है। अब आगे सुनिए, जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया है कि एक लिंक आपको मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट टीम का, जो आपको डाउनलोड कर लेना है। मोबाइल पे करना है तो मोबाइल पे, या लैपटॉप पे करना है तो लैपटॉप पे। लास्ट ईयर उसी पे इंटरव्यू हुआ था। तो जब आपको, जब आपके पास मेल आया होगा ना, जिसमें लिंक मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, वहाँ पे एक चीज़ और आपको मेंशन रहेगा कि आपका इंटरव्यू इतने तारीख को इतने बजे इस स्लॉट में होगा, तो आपको उससे पहले आपको रेडी हो जाना है। मान लीजिए 9 अप्रैल को ही सुबह 10 बजे आपका Personal Interview है, तो आपको रेडी हो जाना है। रेडी किस तरह से होना है, जैसे आप बिल्कुल वीडियो ऑडिशन के समय तैयार हुए थे, यानी आपको उसी तरह का कपड़ा पहनना है जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, कंट्रास्ट कलर का बैकग्राउंड वैसा ही होना चाहिए। लाइट वाइट कलर हो तो सबसे बेस्ट है, लाइट येलो भी हो तो चलेगा, मतलब बैकग्राउंड लाइट कलर होना चाहिए। आपका शर्ट कंट्रास्ट कलर का होना चाहिए। ये सब हम लोग चर्चा कर चुके हैं वीडियो ऑडिशन के समय, जैसे red colour, purple, blue, green, pink, ये सब कलर चलेगा। लड़कियों के लिए भी, महिलाओं के लिए भी उसी तरह का साड़ी, उसी तरह का, मतलब बिल्कुल कंट्रास्ट जो खिले, उसमें क्या होता है कि फ़ोटो अच्छा आता है। उसके अलावा आपको जिस कमरे में, आप तो एक जगह खोजना पड़ेगा कहाँ पे बैठ के आप इंटरव्यू देंगे, तो वो आपके घर का बेस्ट जगह होना चाहिए जहाँ पे नेटवर्क, नेटवर्क जैसे ही मैं बोल रहा हूँ तब से ही आपको याद रहना चाहिए दोस्तों। मैं नहीं कहता हूँ कि आप पैसे खर्च कीजिए, लेकिन मेरे हिसाब से जब आप इंटरव्यू होंगे बहुत ज़्यादा डेटा लगना है वहाँ पे, तो आपके पास डेटा सफिशिएंट होना चाहिए। और मोबाइल के नेटवर्क से कितना हो पाएगा मुझे थोड़ा सा डाउट है। यदि वाईफाई आप ले सकते हैं तो बहुत बढ़िया रहेगा। एक दिन के लीजिए, दो दिन के लीजिए, या ऐसे जगह चले जाइए जहाँ से आपको वाईफाई अवेलेबल हो जाए। कोई दोस्त हो, कोई चाचा हो, कोई रिलेटिव हो, जहाँ से आप देना चाहें वहाँ से भी दे सकते हैं, कहीं से भी आप दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं अपने घर से ही देना है। अपने वहाँ आप शिफ्ट होके, मतलब नेटवर्क अच्छा होना चाहिए, बीच में वो बफरिंग वगैरह नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो नेटवर्क आपका होना, डेटा, कमरे की लाइट, कमरे की लाइट इतना अच्छा, देखिए मैंने कुछ वीडियो भी देखे हैं, अभी कुछ लोगों ने भेजा, प्रॉपर लाइट आपके चेहरे के ऊपर पड़ना चाहिए। जैसे आप स्टूडियो में फ़ोटो खिंचाने जाते हैं, आपके ऊपर लाइट डालता है ना फ़ोटो खींचने के समय, लाइट वैसे ही पड़ना चाहिए कि आपका चेहरा खिले वहाँ पे। आप भी मत जो सोचिएगा कि ज़्यादा रोशनी आ रहा है, नहीं, लाइट चाहिए जिससे आप बिल्कुल एकदम नहीं क्लियर दिखे उनको। दूसरा है कि जब आप अपने मोबाइल पे बैठ के देखेंगे तो आप हाथ में लेके आप इंटरव्यू नहीं दीजिएगा मोबाइल को, उसको आप ट्राइपॉड पे डालिएगा या किताब इकट्ठा करके, जैसे वीडियो ऑडिशन में किया होगा आपने, वैसे आपकी नज़रें बिल्कुल कैमरा के लेंस पे होना चाहिए।
कैमरे के लेंस पे, फ्रंट कैमरा ही होगा, कैमरे के लेंस पे, जिससे उनको पता चलेगा आप उनके आई टू आई कांटेक्ट में बात कर रहे हैं। तो ये सब सावधानी है। दूसरा और एक चीज़, कोशिश कीजिएगा आप घर से दे रहे हैं अभी तो आवाज़ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आप उस कमरे में बैठिएगा जहाँ कोई भी शोर शराबा नहीं हो, कोई बच्चों की आवाज़ ना हो, कोई जैसे पेट होता है ना, कुत्ते की आवाज़ आती है, गाड़ियाँ चलने की आवाज़ आती है, जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, नीचे कबाड़ी वाला घूम रहा है, तो उस तरह की आवाज़ है, तो इस तरह की आवाज़ें नहीं आनी चाहिए। इस साथ इस बात पे भी आपको ध्यान देना है। बिल्कुल साइलेंट कमरा होना चाहिए। जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, जिस जो जिस स्लॉट पे होगा, उससे ठीक आधा एक घंटा पहले आपके पास एक Call आएगा KHC टीम की तरफ से। वो इंटरव्यूअर नहीं होगा, एक Call आएगा, उनके टीम मेंबर होंगे, वो आपको रिलैक्स करा देंगे। आप जैसे अपने दोस्तों के साथ फ़ोन पे बात करते हैं ना, बिल्कुल वो लोग आपसे वैसे ही बात करेंगे, कहीं से कोई स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। वो आपका लैपटॉप खुलवाएंगे, आपका मोबाइल खुलवा के आपका जितना सेटिंग होता है वो करवा देंगे कि अब अभी जो इंटरव्यू लेने वाला आएगा उसको दिक्कत ना हो, सब कुछ आपका वो एकदम रेडी करवा देंगे। आपका सेटअप जहाँ सब देने वाले वो आपको देख लेंगे कि आप सही तरह से कपड़ा पहने हो कि नहीं, आपका रूम कैसा है, सब कुछ वो चेक कर लेंगे कि आप इंटरव्यू देने के लिए तैयार हो या नहीं, ठीक है। तो ये सब सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नहीं करना मैंने बता दिया, शोर शराबा, कुत्ते की आवाज़, घर में किचन में काम वगैरह होता है तो उसके भी वहाँ से भी खटपट की आवाज़ आती है, वो सब भी बंद रखना है आपको, ध्यान रखना है इस बात को। एक चीज़ और, जब आपके पास एक टी, उनके टीम से एक फ़ोन आएगा जो आपको सब कुछ सेटिंग करवाएंगे, सब कुछ आपका रेडी करवाएंगे, वो आपको एकदम रिलैक्स कर देंगे। उसके बाद नंबर आता है इंटरव्यू लेने वाले का, वो आपको वेट करवाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, एकदम पेशेंस रखिएगा, कोई स्ट्रेस नहीं लीजिएगा। और इंटरव्यूअर जो आएगा ना, वो भी आप समझिए आपका दोस्त होगा, फ्रेंड होगा, वो आपसे इस तरह से बात करेगा जैसे आपको बरसों से जानता है, आपको इतना वो रिलैक्स करवा देगा कि आपको स्ट्रेस नाम की कोई चीज़ ही नहीं होगी। वैसे भी आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, आता है नहीं आता है, क्या पूछेगा नहीं, नहीं पूछेगा। देखिए मैंने पहले ही पिछले वीडियो में बता दिया आपको, जो क्वेश्चन वो पूछेंगे आपसे, नॉर्मल क्वेश्चन, फैमिली या सब जो आपने पीडीएफ में डाला होगा, वो पीडीएफ आपका पूरा पढ़ के आएंगे, आपका पूरा वीडियो देख के आएंगे, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे सब कुछ आपसे, मतलब जो कुछ आपने लिख के उनको दिया उसी से वो सारा क्वेश्चन पूछेंगे। उसके अलावा करीब 10 क्वेश्चन जीके के भी होंगे। जीके मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, रिटन टेस्ट नहीं होगा, वर्बली आपसे पूछेंगे, ऑप्शन भी देंगे, आपको आंसर करना है। नहीं आता है तो आपको बोलना है नहीं आता है, या मैं भूल रहा हूँ लग, या मुझे और पढ़ने की ज़रूरत है, मतलब घबराने की कोई ज़रूरत नहीं कि नहीं आता है तो आप स्ट्रेस ले लिए, वो मेरा तो छूट गया, मुझे तो नहीं आता, कुछ नहीं, आपको सिंपली से जवाब दे देना, नहीं मैं याद नहीं कर रहा हूँ, लगता है मुझे इस पर और काम करने की ज़रूरत है, इस तरह से भी आप बातें, मतलब बिल्कुल एज ए फ्रेंड आपसे, आपको उनसे बात करना है, वो भी आपको आपसे इसी तरह से बात करेंगे। एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, जैसे कि आपको अकेले बैठना है, जब तक वो आपसे पूछे नहीं, आपके फैमिली मेम्बर को मिलवाने के लिए ना बोले, तब तक आपको अपने फैमिली मेम्बर से नहीं मिलवाना है। आप वेट कीजिएगा, यदि आपको बोलते हैं अपने मम्मी पापा से मिला दो, अपनी वाइफ से, अपने हस्बैंड से, अपने बच्चे से, अपने भाई से, बहन से, किसी से, तब आप उनको आवाज़ दे के बुला सकते हैं, मिलवा सकते हैं। वैसे आपको अपनी तरफ से नहीं मिलाना। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, एक चीज़ और याद रखिएगा, ओवर स्मार्ट बनने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> बिल्कुल ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि आपको बहुत कुछ आता है, एकदम आप ब्रिलियंट हो, ये कुछ नहीं। नॉर्मली जितना वो पूछे वैसे ही जवाब देना है। कोशिश कीजिएगा दोस्तों, जैसे कोई एक सवाल पूछा ना तो उसको आप इलेबोरेट कीजिएगा, अपना इंटरव्यू का टाइम लंबा कीजिएगा। कुछ लोग टू द पॉइंट जवाब देके तुरंत शांत हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, तो नहीं, उल्टी सीधी बातें भी नहीं करना है, बहकना भी नहीं है। आप उसी चीज़ को अब जैसे कोई क्वेश्चन पूछ दिया, हिस्ट्री से संबंधित कोई क्वेश्चन, उसके बारे में आप जानते हैं, कुछ ज़्यादा जानते हैं तो वो भी आप बता सकते हैं। मतलब आपको अपना ओवर स्मार्टनेस नहीं दिखाना है, लेकिन स्मार्टनेस दिखाना है कि आप स्मार्ट हो, आप हर एक चीज़ को मैनेज कर रहे हो। एक चीज़ और बता दूं कि जो इंटरव्यू ले रहा है उसके हाथ में बिल्कुल भी नहीं है कि वो आपको सेलेक्ट कर लेगा। सबसे बड़ी बात याद रखिएगा, आप पूछिएगा भी नहीं उनसे कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं, प्लीज़ मेरी एक कहानी है, वो कहानी, ये सब कुछ नहीं कीजिएगा, कोई फ़ायदा नहीं है, उल्टा वो निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा आपके इंटरव्यू पे, क्योंकि उसके हाथ में ही नहीं है। अब आपका जब इंटरव्यू शुरू होगा ना तो एक लाइन जो बोलेगा उस बात पे ध्यान रखिएगा, वो आपको बोलेगा कि हम जो आपसे बातचीत करेंगे ये सारा इंटरव्यू रिकॉर्ड होगा, ठीक है, वो आपको बता देंगे और सही में वो रिकॉर्डिंग होगी और रिकॉर्डिंग आप आपका और इंटरव्यू जो आपसे पूछ रहा हूँ वो सारी रिकॉर्डिंग लेवल सिक्स होगा। इसके बाद मैं आपको नीचे ले जाता हूँ, ये लेवल सिक्स देख रहे होंगे आप, यहाँ पे टू मेंबर ज्यूरी लिखा हुआ है। आपका काम लेवल फाइव में ख़त्म हो जाता है। लेवल सिक्स में टू मेंबर ज्यूरी बैठेगा, जिसमें एक के एस सी की तरफ से होगा, एक स्टूडियो एन एक्स टी है जो स्पॉन्सर करता है इसको, प्रोड्यूसर है के एस सी का, उस टीम का एक मेंबर होगा, एक के एस सी का टीम का मेंबर होगा। वो दोनों बैठ के आपकी रिकॉर्डिंग को देखेगा। रिकॉर्डिंग में क्या देखेगा, आपने किस तरह से जवाब दिए, आपका हाव भाव कैसा था, एक्सप्रेशन कैसा था, आपका आई मूवमेंट कैसा था, आपका हाथ का मूवमेंट कैसा था, आपके फेस का एक्सप्रेशन कैसा था, आप आपका डेप्थ जानेंगे, आपने जो पीडीएफ में जो लिखा है उसका सही जानकारी दे रहे हैं कि नहीं, जो लिखे हैं ना वो ध्यान रखिएगा। एक कॉपी आप अपने पास रख लीजिएगा, क्या लिख के भेजा ये आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन वहाँ से आएंगे। तो ये सारा कुछ बैठ के टू मेंबर ज्यूरी देखेंगे और इनके हाथ में भी नहीं है सिलेक्शन का कि ये आपको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे क्या होगा, ये वो नहीं सिलेक्शन का है थोड़ा बहुत, ये जो टू मेंबर वाली ज्यूरी जिस जिसको सेलेक्ट करेंगे ना, जिस जिसको सेलेक्ट करेंगे उसके बाद सेकेंड इवेल्युएशन होगा जिसमें तीन मेंबर बैठेंगे। यहीं पे कहीं होगा, हाँ यहाँ पे, जिसमें तीन मेंबर बैठेंगे। एक स्टूडियो एनएक्सटी का होगा, एक आपका ये केएससी का होगा और एक इंडिपेंडेंट मेंबर होगा। वो एक जज होगा, कोई सेलिब्रिटी हो सकता है, कोई अपने क्षेत्र में माहिर आदमी बैठ सकता है। तो ये फिर ये तीन आदमी का ज्यूरी बैठेगा। कितने आदमी का? तीन आदमी का। देखिए यहाँ लिखा होगा तीन आदमी। जिस जिसको ये दो लोग, दो ज्यूरी वाले मेंबर सेलेक्ट करेंगे उसको ये क्या हो रहा है, ये उसको ये थ्री मेंबर ज्यूरी उस वीडियो को देखेंगे। मान लीजिए 600 लोगों में से 400 लोगों को या 300 लोगों को, 400 लोगों को सेकेंड ज्यूरी वाले, टू मेंबर ज्यूरी वाले ने सेलेक्ट कर लिया लेवल सिक्स में। जिस चीज़ को सेलेक्ट किया उसकी रिकॉर्डिंग फिर तीन थ्री मेंबर ज्यूरी वाली टीम देखेगी। वहाँ से आप सेलेक्ट होते हैं, उसके बाद आपको शूटिंग के लिए बुलाया जाता है, फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट के लिए बुलाया जाता है। ये सारा प्रोसेस मैंने आपको आज बता दिया। तो आप ये समझ गए होंगे कि जब आपका Personal Interview होगा कितना इम्पोर्टेंट होने वाला है। जो अपने वीडियो आपने अपलोड किया उसके ऊपर जो सिलेक्शन हो जाएगा तभी आपके पास Call हो जाएगा। अब उस चीज़ को भूल जाइए। आप आप अपने आप को Personal Interview में कैसे पेश करेंगे ये डिपेंड करता है कि आपका पूरी सेटिंग, सेटिंग मतलब पूरा आपकी तैयारी कैसी है। तो जो मैंने आपको बताया, जो नहीं करना है, जो करना है, मेरे ख्याल से मैंने सब कुछ बता दिया। कुछ याद आएगा तो फिर नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो ज़रूर से लाइक करना। आप लाइक करते हैं तो वीडियो ज़्यादा लोगों को दिखाया जाता है, फिर मुझे फ़ायदा होता है। Subscribe करेंगे तो हमारा चैनल का ग्रोथ होगा, या आपकी हेल्प की ज़रूरत है। मैं भी आप लोग के लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग के लिए दुआएं कर रहा हूँ। तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप में, आप भी हमारे चैनल को ग्रो करने में मदद करेंगे। तो प्लीज़ लाइक कर भी कर देना और Subscribe भी कर देना। चाहे तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो शेयर भी कर देना जो लोग अभी पार्टिसिपेट करने वाले हैं नेक्स्ट राउंड में। यदि कुछ मुझे याद आता है तो फिर मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। कुछ बताना होगा, कोई नया अपडेट आएगा तो मैं इस तरह का वीडियो बनाता रहूँगा। एक चीज़ और पूछना चाहता था, आप लोग चाहते हैं, यदि आप चाहेंगे जीके क्वेश्चंस का सेट तैयार करके मैं आप लोग के साथ रोज़ लेके आऊँ, जो ज़रूरी नहीं है। जीके एक समुद्र है, सी है, कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा नहीं पता, लेकिन जितना आप जानकारी लेंगे, जहाँ से भी लेंगे, मे-, मेरा वीडियो देखिए, यूट्यूब पे सब कुछ है दोस्तों, सब कुछ है, कहीं से लीजिए, जानकारी कभी व्यर्थ नहीं जाएगी। बस उसका जो सोर्स है ना वो ऑथेंटिक होना चाहिए। तो दोस्तों thank you very much.